नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का हमारे आज की इस नए वीडियो में। तो आज हम बात करेंगे ECC ewing Christian college Allahabad, ठीक है, उसके एग्जाम पैटर्न के बारे में तो मैं बता चुका हूँ एक वीडियो में। आज हम बात करेंगे टोटल नंबर ऑफ सीट्स के बारे में। तो बीए आर्ट्स में कितनी टोटल सीटें हैं ECC में, ठीक है, ताकि आप एक इमेजिनेशन कर सको, एक अंदाज़ा लगा सको कि हाँ मुझे इतना करना होगा तब जाकर मेरा एडमिशन पॉसिबल है ECC में, ठीक है। आ, और क्या है ना कि ECC बहुत सारे बच्चे जो हैं बैकअप के लिए रखते हैं। जैसे इलाहाबाद विश्वविद्यालय में हंड्रेड परसेंट बच्चे हैं जिन्होंने ECC में अप्लाई कर रखा है, वो हंड्रेड परसेंट है कि उन्होंने इलाहाबाद विश्वविद्यालय में अप्लाई किया होगा, ठीक है। तो ECC क्या है, एज अ बैकअप रखते हैं। तो मैं टोटल नंबर ऑफ सीटें बता देता हूँ आपको। सात सौ सीटें हैं यहाँ पर बीए आर्ट्स में, ठीक है। बीए आर्ट्स में ECC में सात सौ सीटें हैं, ये लिखित है, ऑफिशियल है, ओके। तो जिसका भी रैंक, जिसकी भी रैंक सात सौ तक आती है उसका एडमिशन कंफर्म है, हो जाएगा ECC में। लेकिन क्या होता है कि इसमें से आधे से ज़्यादा बच्चों का नाम जो है वो लिख उठता है कहाँ पे, मेन कैंपस में, ठीक है। तो जब मेन कैंपस में ऊपर के बच्चों का नाम लिख उठा तो सीटें खाली हो गई, तो जिसकी भी रैंक एक हज़ार तक है वो आराम से जाकर ECC में एडमिशन ले लेता है। मतलब आप लोग अगर हज़ार के आसपास घूमेंगे, घुमा फिरा के हज़ार, ग्यारह सौ, बारह सौ के रेंज में रहेंगे तो हंड्रेड परसेंट आपका एडमिशन ECC में हो जाएगा, ठीक है। अगर आप हज़ार के ऊपर गए, ठीक है, ग्यारह सौ तक तो सेफ हैं, लेकिन अगर आप बारह सौ, तेरह सौ, चौदह सौ, पंद्रह सौ के रेंज में आएंगे तो फिफ्टी परसेंट चांसेस हो जाएंगे कि आपका होगा कि नहीं होगा, आपको आपके फेवरेट सब्जेक्ट मिलेंगे कि नहीं मिलेंगे, ठीक है, ये फिर प्रॉब्लम हो जाएगी, ओके। पाँच सौ, साढ़े पाँच सौ तक बच्चों को तो उस, उनके फेवरेट सब्जेक्ट मिल जाएंगे जिसकी भी रैंक पाँच सौ, छः सौ तक रहेगी, क्योंकि बहुत ही पर्याप्त मात्रा में यहाँ सब्जेक्ट उपलब्ध हैं। और <laughs> ज़्यादा हिंदी हो गई। तो फिर क्या है कि आपको यहाँ तक स्कोर करना ही पड़ेगा, यहाँ पर कट ऑफ नहीं आती, यहाँ पर रैंक डिसाइड होती है। तो इसलिए आपको ज़रूरी है कि अच्छा स्कोर करें ताकि आपका अगर इलाहाबाद गड़बड़ हुआ है तो यहाँ पर एडमिशन हो जाए, क्योंकि ये भी ऑटोनॉमस कॉलेज है, बहुत ही अच्छा कॉलेज है, ठीक है। इन्होंने सात सौ देखिए मेंशन कर रखा है यहाँ पर, चौथी पाँचवीं लाइन में देखिए नीचे से, तो वहाँ पर मेंशन है, तो इसलिए कोई दिक्कत नहीं है, आराम से पढ़िए और पेपर अच्छे से दीजिए, ठीक है। तो ख्याल रखिए अपना, best of luck, best wishes for your entrance exam, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।